नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए आदर्श हिन्दू होटल का नौवां अध्याय। आदर्श हिन्दू होटल के सारे पार्ट्स आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएंगे, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। उसके अलावा हर उपन्यास और कहानी, लेखकों की कहानियों का लिंक ऑल उपन्यास स्टोरी करके हमारे ब्लॉग में है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां जा कर के चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आदर्श हिन्दू होटल का नौवां अध्याय। अब तक हमने जो पढ़ा था कि हजारी की नौकरी छूट जा नौकरी छूट जाती है क्योंकि होटल में चोरी होने के कारण उस पर शक किया जाता है और पाँच छः दिन उसको जेल में भी रखा जाता है और उसके खिलाफ कोई सबूत न मिलने के कारण उसे जेल से छोड़ दिया जाता है, किंतु दोबारा उसको नौकरी पर बहाल नहीं किया जाता है और उसकी दो महीने की तनख्वाह के बदले उसको केवल दो रुपये और आठ आने दिए जाते हैं। तो चलिए आगे सुनते हैं। वह जानता है कि रानाघाट के अब किसी होटल में उसे नौकरी नहीं मिलेगी। जादू बाडुज्जे ने एक बार जरूर उसे अपने होटल में ले जाना चाहा था, लेकिन अब वह चोरी के इल्ज़ाम में हाजत में रह आया है। कौन देगा उसे अब नौकरी? हजारी ने देखा कि वह अनजाने ही चूर्णी नदी की ओर चला जा रहा है। अपनी पसंद के उस पेड़ के नीचे जाकर बैठेगा, बैठकर सोचेगा और सोचने की बहुत सी बातें भी हैं इस समय उसके पास। लेकिन लगभग दो घंटे तक नदी के किनारे बैठने के बाद भी उसको चिंता की कोई किनारा ना मिला। आज रात को बेशक स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर, पर सोया रहेगा, लेकिन कल कल कहाँ जाएगा? ढाई रुपए में से दो रुपए उसे घर पर भेजने होंगे। टेम्पी हो सकता है, हो सकता है टेम्पी के मुंह में उसकी माँ दो कर बाद बिना जुटा पाती हो। भात मतलब चावल। यह ख्याल उसके लिए बर्दाश्त से बाहर है। नहीं, कल ही वह दो रुपये डाक से भेज देगा। मनी ऑर्डर की फीस उसी अठन्नी में से देगा। पूरे दो रुपये कम से कम घर तो जाने चाहिए। स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर आखिरी रात में हल्की सी नींद आई। फरीदपुर लोकल की आवाज़ से खूब सवेरे नींद खुल गई। फिर भी वह लेटा रहा। आज तो बड़े चूल्हे पर झटपट देगची नहीं चढ़ानी होगी, उठकर क्या होगा। बहुत देर तक लेटा ही रहा। डाउन दार्जिलिंग मेल आई, चली गई। बनगांव लाइन की गाड़ी खुली, धूप निकल आई। झाड़ूदार प्लेटफार्म पर झाड़ू देने आया है। आड़ाघाटा की ओर से एक और गाड़ी का सिग्नल डाउन हुआ। मुर्शिदाबाद लाल गोला पैसेंजर। अरे कौन सो रहा है, उठो हट जाओ, झाड़ूदार ने आवाज लगाई। हजारी उठ खड़ा हुआ। एक जमाई लेकर नल पर जाकर उसने हाथ मुंह धोया। वह कहाँ जाए, क्या करे। पिछले छः सात बरसों में उसने ऐसा निकम्मा जीवन कभी नहीं बिताया था। काम काम, चूल्हे पर देगची चढ़ाओ, पहले मालिक की चाय के लिए पानी गर्म करो, फिर आज बाजार किसको जाना है। शोर गुल, डांट फटकार, पद्दो मेरी की चीख पुकार।
अच्छा था। इस समय तो पद्दो मेहरी की फटकार भी मानो मीठी लग रही थी। पद्दो मन की बुरी नहीं थी। कल रात उसने उसे खाना दिया, रुपए दिए। रतन ठाकुर भी बड़ा अच्छा आदमी है। उसका वह भांजा, वह तो बड़ा ही अच्छा है। सभी अच्छे लोग हैं। रतन का वह भांजा टेम्पी के लिए बड़ा अच्छा दूल्हा है। दोनों का जोड़ा खूब फपेगा। लड़का बहुत पसंद आ गया। लेकिन अनहोनी बात है, झूठी आशा है। टेम्पी को खिला पहनाकर जिंदा रखा जा सके तब तो शादी होगी। पिछले छह बरसों में हजारी की एक बुरी आदत लग गई है, सुबह शाम चाय पीने की। अब पैसे खर्च करके चाय पीनी होगी, इसलिए हजारी ने चाय पीने की इच्छा को दबा लिया। अचानक उसके मन में आया कि एक बार कुसुम से मुलाकात करना जरूरी है। आज सात आठ दिनों से कुसुम से भेंट नहीं हुई। चोरी के इल्जाम में हाजत जाने की खबर शायद कुसुम को नहीं मालूम। किसने उसे ये खबर दी होगी? चाय वही पी जा सकती है। कुसुम से सलाह लेने की भी जरूरत है। उसके अपने माथे में कुछ नहीं आ रहा। जंजीर खड़काने की आवाज़ सुनकर कुसुम ने दरवाज़ा खोला तो हजारी को देखकर अचरज से बोली, आप आप ताऊ जी ऐसे बेवक्त कैसे आना हुआ? इतने दिनों तक आए क्यों नहीं? चलो भीतर बैठे, बहुत बातें करनी है, हजारी ने कहा। कुसुम ने कमरे की जमीन पर दरी डाल दी। हजारी ने बैठते हुए कहा, बेटी कुसुम जरा चाय पिलाओगी? अभी बनाई देती हूँ ताऊ जी, आप बैठेंगे थोड़ी देर। और फिर सिर्फ चाय नहीं, चाय के साथ एक रकाबी में थोड़ा हलवा भी आया। हजारी ने चाय पीते पीते कहा, कुसुम बेटी मेरी नौकरी छूट गई। क्यों? कुसुम ने अचरज से पूछा। चोरी की थी इसलिए। चोरी? वे लोग यही कहते हैं। पाँच छः दिनों तक हाजत में था। हाजात में थे? हाँ, झूठी बात है। कुसुम खड़ी थी हजारी के सामने जमीन पर धप से बैठकर अचंभे और अविश्वास के साथ उसका मुंह देखने लगी। नहीं नहीं कुसुम, झूठ नहीं, सचमुच मैं चोरी के आसामी के तौर पर हाजत में था। हाजत में रह सकते हैं ताऊ जी, लेकिन चोरी आपने नहीं की। चोरी आप कर ही नहीं सकते। झूठ है, सफ़ेद झूठ। मैं चोरी नहीं कर सकता, कभी नहीं ताऊ जी, मैं आपको जानती नहीं, पहचानती नहीं। बेटी तुझे मुझ पर इतना विश्वास है? दूसरी ओर मुंह फेरकर कुसुम चुप रह गई। ऐसा लगा रुलाई रोकने की कोशिश कर रही है। हजारी बच गया। कुसुम सचमुच उसकी बेटी है। उसे बड़ा डर था कि कुसुम ना जाने इस बात का क्या ख्याल करेगी, कहीं ऐसा ना हो कि सचमुच वह चोर हुआ। ऐसा हुआ तो हजारी के लिए दुनिया में भरोसे भरोसा जाता रहेगा। अभी आप कहाँ से आ रहे हैं ताऊ जी? कल रात को स्टेशन पर सोया था और कहाँ जाता, वहीं से उठकर चला आ रहा हूँ। सोचा एक बार तुमसे भेंट कर लेना बहुत ज़रूरी है। पता नहीं कितने दिन। आप कहाँ जाएंगे? कोई ना कोई ठिकाना तो लगाना होगा ना। जानती हो कि बैठे रहने से काम ना चलेगा। देखो क्या कर पाता हूँ। यहाँ किसी होटल में, जब मेरे नाम के साथ चोरी का इल्ज़ाम लग गया तो यहाँ किसी होटल में मुझे जगह ना मिलेगी। सोचता हूँ ना हो तो एक बार गुवाड़ी जाऊँ, वहाँ बहुत से होटल है, वहीं तलाश करके देखूँ।
थोड़ी देर चुप रहने के बाद कुसुम बोली, खैर, वह जो होना होगा होता रहेगा। अभी तो आप नहा आइए, तेल ला देती हूँ, उसके बाद खाना बनाने का इंतजाम कर देती हूँ, खाना बनाकर खा लीजिए। नहीं बेटी, इन सब झंझटों की ज़रूरत नहीं, रहने दो, खाने का क्या है, मैं तो तुमसे दो चार सलाह बात करने आया हूँ। बेटी थोड़ी अकल तो ढूंढ दो, अकेले को अकल से तो काम नहीं चलता, फिर भी मैं बूढ़ा भी तो हो चला हूँ। कुसुम ने हंसकर कहा, सलाह बात तो होती रहेगी ताऊ जी, अगर आप नहीं खाइएगा तो मैं आज दिन भर दांत से तिनका नहीं तोड़ूंगी, मैं कुछ नहीं सुनूंगी, पहले नहा कर आइए, इसके बाद भात चढ़ाइए, मैं आपका प्रसाद पाऊँ। बेटी के घर आए हैं, मैं चाहे जितनी गरीब हूँ, आपने यह कैसे सोचा कि मैं आपको बिना खिलाए छुटकारा दूंगी? बड़ा प्यार है ना बेटी पर। लाचार होकर नहाने के लिए हजारी चूर्णी किनारे गया। लौटकर उसने देखा कुसुम ने ग्वाल घर का एक कोना लीप पोत कर साफ सुथरा करके ईंटों का चूल्हा तैयार कर दिया है। पीतल की इस मंजी बटलोई से काम चलेगा ताऊ जी, या हाड़ी चढ़ाइएगा? अरे नहीं नहीं, हाड़ी की जरूरत नहीं है, इसी से काम चलेगा। भात उतरने के जरा देर पहले एक लड़के ने ग्वाल घर के दरवाजे से झांक कर इशारे से कुसुम को बाहर बुलाया। हजारी ने देखा उसके हाथ के अंगोछे में बाजार का सामान, दूसरे हाथ में एक हिलसा मछली झूल रही थी। जरा रुकिए ताऊजी, मैं मछली काट लाऊं। कुसुम की कारसाजी देखकर हजारी बहुत शर्मिंदा और परेशान हो गया। पड़ोस के लड़के को बुलाकर कब उसने बाहर भेज दिया था। खैर भेजा तो भेजा, लेकिन गरीब कुसुम इतनी बड़ी मछली मंगाने की क्या जरूरत थी ना, बहुत बहुत बच्ची है अभी, आखिर इसे अकल कब आएगी। कुसुम ने हजारी की झिड़की का कोई जवाब नहीं दिया। धीमे से हंसकर बोली, अगर एक दिन आपका बनाया हिलसा खाने का मन हो तो बेटी को इस तरह डांटते नहीं ताऊ जी। हजारी ने नाराज होकर कहा, जाओ बच्चों जैसी बातें करती हो। खाना खाने के बाद हजारी के आराम करने का इंतजाम करके कुसुम खाने गई। हजारी को पिछली रात अच्छी नींद नहीं आई थी। वह इसी बीच जाने कब सो गया। जब उसकी नींद खुली तो दिन पहर ढल चुका था। कुसुम ने कमरे में आकर कहा, मैं समझ गई कि कल रात स्टेशन की बेंच पर सोने से अच्छी नींद नहीं आई। अच्छी तरह सो लिए ना, आप उठकर मुंह धो लीजिए, मैं चाय ले आती हूँ। चाय के साथ कुसुम ने ना जाने कहाँ से गरम जलेबी मंगवा दी थी। कहने पर भी बात नहीं सुनती। बोली, यही तो उस मोड़ पर हरान हलवाई की दुकान है, इस वक्त बढ़िया गरम जलेबी बनाता है, चाय के साथ खूब अच्छी लगेंगी, सिर्फ चाय पीजिएगा। इस पर कितनी ज़बरदस्ती की जा सकती है, आज ही यहाँ से खिसक ना जाऊँ तो काम ना चलेगा। हजारी ने तय किया कि चाय पीकर थोड़ा और दिन ढलते ही यहाँ से चल देगा। कुसुम पान बनाकर ले आई। आकर हजारी के सामने ज़मीन पर बैठ गई। तो अब क्या करने की सोच रहे हैं? कहा तो गुवाहाटी जाकर नौकरी की तलाश करूँगा, अगर वहाँ ना मिली तब कलकत्ता जाऊँगा, लेकिन देहात का आदमी हूँ, कलकत्ता आने जाने की आदत नहीं और इतने बड़े शहर में रहने की भी आदत नहीं, डर लगता है। मेरी एक बात मानेंगे ताऊ जी? क्या मानिए तो कहूँ। कहो बेटी, क्या कहना चाहती हो? मैं अपने गहने बंधक रखकर या बेचकर दो सौ रुपये ला देती हूँ, उसी से आप होटल कर खोलिए।
आपकी रांधने की तारीफ चारों ओर फैली है। होटल खुलेगा तो देखिएगा रोजगार कैसा जमता है। इस रानाघाट में ही खोलिए, उस चक्रवर्ती के होटल के पास ही। पद्दो आंख उलटकर मरे। बेटी की सलाह मानिए ताऊ जी, आपकी बढ़ती होगी। इस उम्र में आप पराई नौकरी कहाँ करने जाएंगे? हजारी की आंखों में आंसू भरा। कितनी अच्छी है यह अजीब सी लड़की कुसुम, सचमुच उसकी बेटी है, लेकिन ऐसा होने वाला नहीं। वजह बहुत है। कुसुम के रुपए से रानाघाट में होटल खोलने से दोनों को लेकर पांच आदमी पांच तरह की बदनामी फैलाएंगे। उसका उपकार करने के लिए बेकसूर कुसुम कलंक बटोरने क्यों जाएगी? और जी की जलन से यह पद्दो मैरी ही सात तरह की बातें नहीं फैलाएगी। इसके अलावा मान लो अगर घाटा हो गया, हजारी को पक्का विश्वास है होटल खोलेगा तो घाटा नहीं होगा, तब तो कुसुम के रुपए डूब जाएंगे। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। कुसुम बेटी, एक बार तो मैंने कहा था कि मैं तुम्हारे रुपए नहीं ले सकूंगा, फिर वही बात क्यों कहती हूँ? मुझको इसी गाड़ी से गुवाड़ी जाना होगा, अब चलूँ। जमीन पर पड़कर प्रणाम करने के बाद कुसुम ने कहा, अच्छा तो जवान दी जाइए, अगर गुवाड़ी में काम नहीं मिला तो आप लौट आएंगे। तुम्हारे पास बेटी, बताओ तो क्यों? आकर वह रुपया लेना होगा, होटल खोलना होगा। वे रुपये आपके होटल के लिए रखे हैं। ऐसा ना सोचिएगा ताऊ जी कि यह बात सिर्फ आप ही की भलाई के लिए कह रहे हैं, इसमें मेरा फ़ायदा है। मेरे रुपये आपके काम में लगेंगे तो उससे दो पैसे मुझे भी तो मिलेंगे। ना हो तो आप इस गरीब बेटी का थोड़ा उपकार कर देंगे। अच्छा, जबान दिए जाता हूँ, हजारी ने हंसकर कहा। बेटी की बात याद रखिएगा, तुम भी अपने बूढ़े ताऊ को याद रखना। आह, मेरे ताऊ जी क्या बूढ़े हैं? अरे छियालीस साल का हो गया हूँ, बूढ़ा नहीं तो क्या हूँ? देखने में तो बूढ़े जैसे नहीं लगते, उम्र होने से क्या होगा, लेकिन फिर जरूर आइएगा। अच्छा बेटी। हजारी गठरी गठरी लेकर घर से बाहर निकल गया। कुसुम उसके साथ साथ आकर बड़े रास्ते तक पहुंचा गई। रानाघाट से निकलकर हजारी पैदल रास्ते से चाकदा की ओर रवाना हुआ। पहले वह डाकघर जाकर दो रुपये भेजना चाहता था, लेकिन डाकघर में जाकर उसने देखा मनी ऑर्डर लेना बंद हो गया। डाकघर बंद हो जाने के बाद उसने भगवान को धन्यवाद दिया। चाकदा जाने के बीच रास्ते में सागौन के बगीचे में शाम का अंधेरा उतर आया। सागौन के एक पेड़ के नीचे दो बैलगाड़ियां खड़ी थी। गाड़ी से उतर उतर कर लोग पेड़ के नीचे खाना बना रहे थे। पूछने पर हजारी को मालूम हुआ कि अगली पूर्णिमा को कालीगंज में गंगा स्नान का मेला है। वे लोग मेले की में दुकान लगाने के लिए जा रहे हैं। हजारी उन्हीं के साथ हो गया। खाने पीने से निपटकर सब लोगों ने पेड़ के नीचे सोकर रात बिताई। दुकान के मालिक का नाम है प्रियनाथ धर, जाति के स्वर्ण वणिक हैं। मनिहारी की दुकान लेकर मेले में जा रहे हैं। हजारी का परिचय पाकर प्रियनाथ ने प्रस्ताव रखा कि मेले में कई दिनों तक वे लोग खरीद बिक्री में लगे रहेंगे। इन कई दिनों तक हजारी अगर खाना बनाकर उन लोगों को खिला दे तो उसे रोज का खाना और मेला खत्म होने पर उन कई दिनों की मजदूरी के हिसाब में दो रुपये मिलेंगे।
प्रियानाथ धर की तीन दुकानें थी, एक उसकी अपनी, एक उसके दामाद की और एक भतीजे की। हजारी के हाथ का पहले दिन खाना खाकर ही उन लोगों को मालूम हो गया कि उन्हें सस्ते में होशियार रसोइया मिल गया। वे सभी बड़े खुश हुए। लेकिन मेले में पहुंचकर हजारी ने देखा, उस मेले में ही खाना बनाने से भी ज़्यादा मुनाफे का एक रोजगार उसकी बाट जो रहा है। बाजार में सात सामान लाकर वह घर बाबू धर बाबू के डेरे के एक किनारे तेल की कचौड़ी सिंगाड़े की दुकान खोल बैठा। मुफ्त में कचौड़ी खाने के लोभ में धर बाबू ने भी आनाकानी नहीं की। कई दिनों तक दुकान में बेहद बिक्री हुई। मूलधन वही दो रुपये। बाद में ग्राहकों की तादाद बहुत बढ़ जाने पर हजारी ने कुछ रुपए दर बाबू से ले लिए। चौथे दिन शाम को दर दुकान समेटी गई। मेला खत्म हो गया। धर बाबू का बकाया चुका देने के बाद सब तरह के खर्चे निकाल देने पर भी हजारी ने देखा साढ़े तेरह रुपये का मुनाफा हुआ। उसके बाद बाबू से खाना बनाने की मजदूरी दो रुपये मिलने पर कुल साढ़े पंद्रह रुपये हुए। प्रियानाथ धर ने कहा, सागौन के बगीचे में जब मैंने आपसे पहली बार खाना बनवाया था तभी मुझे मालूम नहीं था कि आप इतना अच्छा खाना पकाते हैं। मैं बड़ा आदमी नहीं हूँ, घर पर औरतें ही खाना बनाती हैं, नहीं तो मैं आपको छोड़ता नहीं। घर पर दस रुपये भेजकर हजारी का मन जरा हल्का हुआ। अब एक आध महीने तक वह घर की ओर से निश्चिंत रह सकता है। अगले महीने के अंदर कुछ न कुछ नया इंतजाम जरूर हो जाएगा। कालीगंज से यशोहर जाने वाले रास्ते में हजारी फिर चल पड़ा। इस रास्ते के दोनों ओर झाड़ जंगल बहुत ज़्यादा थे। पहले इधर गांव थे, लेकिन मलेरिया के चलते बहुत से गांव उजाड़ हो गए और बिना आबादी के मैदान और उजाड़ गांव में झाड़ जंगल बढ़ फैल गया। कालीगंज के से सवेरे सवेरे रवाना हुआ था। जब दोपहर तीन बीत गया तो उसने इमली के एक पुराने पेड़ के नीचे आश्रय लिया। थोड़ी ही दूर पर खेतिहारों का छोटा सा गांव था। एक छोटा सा लड़का गांव वेल हाँक कर ले जा रहा था। उसने उससे पूछा और पूछने पर मालूम हुआ कि गांव का नाम नया पाड़ा है, जहां ज़्यादातर गवालों की बस्ती है। गांव में जाने पर सामने ही खर पतवार का जो बड़ा सा मकान दिखाई पड़ा, हजारी उसके सहन में जा खड़ा हुआ। घर का मालिक कोई नहीं दिखा। एक और बड़ी गौशाला थी। कई गाय बैल बिचाली के सानी खा रहे थे। एक छोटी लड़की बाहर निकलकर सहन में आ खड़ी हुई। हजारी ने उसे पुकार कर कहा, खूकी घर पर कौन है? लड़की डरकर कोई जवाब दिए बिना ही अंदर चली गई। लगभग आधा घंटा इंतजार करने के बाद घर का मालिक आया। उसका नाम श्री चरण घोष था। उसने बड़ी खातिर से हजारी को बैठाया। दोपहर दिन ढल गया है, इसलिए खाना वाना बनाने की बात कही। घर के अंदर से एक जल चौकी और बाल्टी पानी लाकर रख दिया। इन लोगों ने भी गौशाला के किनारे खाना बनाने का इंतजाम कर दिया। वहां बैठकर खाना बनाते हुए अचानक कुसुम की याद आ गई। उस दिन कुसुम ने भी उसके लिए खाना बनाने का इंतजाम गौशाला में ही किया था। कुसुम भी ग्वाले की बेटी है, शायद इसलिए वे लोग ग्वाले हैं। यह सुनकर ही हजारी इन लोगों के घर आया था। मन के भीतर कोई छिपा आकर्षण उसे यहाँ खींच लाया था। अचानक उसने अचरज में पड़कर गौशाला के दरवाजे की ओर देखा। कम उम्र की एक बहू आधा घूंघट निकाले गौशाला के अंदर आ गई। उसके हाथ में साग की एक डलिया थी और वह शर्माई हुई सी आगा पीछा कर रही थी। साग तुरंत ही धोया गया था। डलिया से पानी झड़ कर गौशाला में की जमीन भिगो रहा था। हजारी ने उतावली से कहा, आओ बेटी आओ, उसमें क्या है? साग है, यहाँ रख दूँ? बहू की उम्र कुसुम से भी कम थी। बिना वजह के इस स्नेह से हजारी का मन भर उठा। उसने कहा, रख दो बेटी। जरा देर बाद कटहल के थोड़े से बीज लाकर बहू फिर आई। इस बार संकोच तो बहुत दूर हो गया था। शायद पिता की उम्र के इस शांत अधेड़ ब्राह्मण से संकोच करने में दिक्कत हो रही थी। उसने हजारी से पूछा, आप कटहल के बीज खाते हैं? खाता तो हूँ बेटी, लेकिन उसको काट दोगी? मैंने तो दाल चढ़ा रखी है, उसे काटूंगा कब? बहू कटहल के बीज एक पथलौटी में लाई। पथलौटी को रखकर वह जल्दी से हंसिया ले आई और बीज काटने लगी। हजारी का मन प्यासा था। वे सभी बेटी जैसी हैं, सभी प्यार करती हैं, सेवा करती हैं, मन का दुख समझती हैं। हजारी कुछ कहे उसके पहले ही बहू ने कहा, आपके गांव में कई बार गई हूँ। हजारी ने अचरज से कहा, मेरा गांव? मेरा गांव कहाँ है? यह तुमने कैसे जाना? तुम वहाँ कैसे गई थी? गंगाधर घोष मेरे फूफा हैं। ओह, तुम जीवन की भतीजी हो, तब तो तुम कुसुम को पहचानती होंगी। कुसुम दीदी, उसको शादी से पहले कई बार देखा है, शादी के बाद नहीं देखा। आजकल वे कहाँ हैं? वह रानाघाट में अपनी ससुराल में रहती है। तब तो दूसरी बेटी कहकर मैंने बड़ा अच्छा किया, कुसुम भी मेरी बेटी है। बहू ने बीज काटना बंद किया और आंचल डालकर दूर से ही प्रणाम किया। बड़ी उम्र हो बेटी, सावित्री जैसा समान हो। बहू ने हंसकर कहा, आप जब सहन में खड़े थे मैं तभी आपको देखकर मैंने पहचान लिया। मैंने सास से कहा कि ये हमारी बुआ के गांव के आदमी है। तब सास ने जाकर ससुर से कहा, अच्छा बेटी, मैं जाता आता रहूँगा, मुझे एक और बेटी मिल गई, उससे भेंट मुलाकात कर जाऊंगा, अच्छा ही हुआ। बहू ने लजाते हुए कहा, लेकिन आज मैं आपको जाने नहीं दूंगी, अब आपको यहाँ रुकना होगा। नहीं बेटी, रुक नहीं सकूंगा। नहीं, यह नहीं होगा, जाइए तो देखो कैसे जाते हैं आप। मैं क्या ज़बरदस्ती नहीं कर सकती? जरूर कर सकती हो बेटी, लेकिन मेरे मन में शांति नहीं। फिर कभी अच्छे दिन होंगे तो आकर दो दिन ठहर जाऊंगा। क्यों, का क्या हुआ आपको? बहू ने हजारी की ओर देखकर कहा। स्वभाव से दुर्बल हजारी का मन सहानुभूति पाकर गल गया। संक्षेप में अपनी नौकरी छूटने का पूरा हाल सुना गया। दाल उतारकर BHUJIYA बनाने के बीच में थोड़ा सा अभिमान करने का लोभ रोक नहीं पाया।
खाना जैसा बना सकता हूँ बेटी, घमंड नहीं करता। वैसा खाना रानाघाट के किसी होटल का कोई रसोईया नहीं बना सकता। तुम्हारे ही यहाँ जो यह जो पंचमेल BHUJIYA बना रहा हूँ ना, वह तुम सब लोगों को खिलाकर दिखाऊंगा। मैं जोर देकर कह सकता हूँ कि ऐसी BHUJIYA ना तुम लोगों ने कभी खाई होगी और ना कभी खाओगी। बहू अचरज से, आदर से, मुग्ध आंखों से हजारी की ओर देखती हुई उसकी बातें सुन रही थी। उसने कहा, तब वह मुझको भी सिखा देना काका जी। एक दिन की बात नहीं है बेटी, सिखाने पर भी सीख लेना मुश्किल है। मैं तुम्हें बहलावे में नहीं रखना चाहता, यह सब कहीं एक आध दिन में सीखा जाता है। अच्छा, जब आप रसोइये हैं तो आपकी नौकरी को क्या फिक्र, कितने ही बड़े लोग अच्छी तनख्वाह देकर रख लेते हैं। किस्मत खराब होती है बेटी तो किसी का कुछ नहीं होता। पास में पैसे हो तो दो दिन घूम फिर कर देख सुन सकता हूँ, लेकिन घूमूंगा कैसे, पास में पूंजी ही तो खत्म हो गई। कितने रुपए चाहिए बताइए? क्यों तुम दोगी क्या? अगर दूं तो? मैं उसे नहीं ले सकूंगा। कुसुम ने भी देना चाहा था, लेकिन मैं क्यों लूंगा? तुम लोग लड़कियां हो, थोड़ा थोड़ा करके तुमने पैसा इकट्ठा किया, उसे मैं लेकर नुकसान नहीं करना चाहता। अच्छा, अगर वे रुपए आपको कर्ज के तौर पर दूं? मेरी बात सुनिए काका जी, अपनी माँ के यहाँ से कुछ रुपए ले आई थी, या तो उन्हें रखा नहीं जा सकता। एक बात कहूँ? फिर इधर उधर देखकर धीमी आवाज में बोली, मेरी ननद और जेठानी अच्छे स्वभाव की नहीं है, अगर उन्हें पता चला तो वे रुपए ले लेंगी। मैं आपको कर्ज के तौर पर रुपए देती हूँ, आप सूद कितना देंगे यह बताइए। सूद का लोभ रखने वाली सीधी सादी लड़की के प्रति हजारी का प्रौढ़ मन दया और ममता से भर आया। उसने थोड़ा और मजा लेना चाहा। यूं ही रुपए दे दोगी बेटी? मेरा विश्वास? बिना विश्वास के क्या कारोबार चलता है? और आप तो जान पहचान के आदमी हैं, मैं आपका गांव जानती हूँ, घर जानती हूँ। पहचानने से क्या होता है? कुछ लिखा पढ़ी करोगी? कितने रुपए देना चाहती हो? मेरे पास अस्सी रुपये हैं, आप ले जाइए, मैं सारे रुपए दे सकती हूँ। सूद कितना दीजिएगा? कितना चाहती हूँ? आप जो दे दें, रुपए में दो पैसे का भाव है, आप एक पैसा ही दे दीजिएगा, ठीक है ना? आपके पैरों पड़ती हूँ काका जी। रुपए अलग पेटी में रखे हैं, कोई नहीं जानता है। मैं आपको रुपए दिए देती हूँ, आप उनसे उन्हें काम में लगाइए। किस पर विश्वास कर दूँ, करके दूँ, कोई लेकर नहीं देगा। क्यों, तुमने लिखा पढ़ी की तो कोई बात ही नहीं की। मैं तो लिखना पढ़ा ना जानती नहीं, और लिखा पढ़ी करके करूँगी क्या? आप चाहे तो कुछ लिख कर दे दीजिए, लेकिन उससे बात खुल जाएगी, उसकी ज़रूरत नहीं। आप ले जाइए, मैं देती हूँ, बात ख़त्म हो गई। इसमें लिखा पढ़ी की क्या बात? इस बीच खाना बनकर तैयार हो गया। एक लोटिया में दूध ले आकर बहू ने दूध को गर्म करके कहा कि अब खाने बैठिए, वक्त क्या कम हो रहा है। खाना पीना खत्म हो गया और हजारी की बात झूठ नहीं थी। ग्वाले के घर के सब लोगों ने एक स्वर में कहा, ऐसा खाना तो दूर की बात, मामूली चीज़ भी इस तरह स्वादिष्ट हो सकती है, उन लोगों ने कभी सुना ही नहीं।